Hello everyone, welcome back to my channel. This is Amit and we are going to start our new exercise that is 4.2. So the first question is which one of the following option is true and why? तो इसमें बच्चों हमें चेक करना है कि जो गिवन इक्वेशन है y is equal to three x plus five has, इसमें हमें बताना है कि इस इक्वेशन के कितने सॉल्यूशन हैं। चलिए देखते हैं। तो ये देख रखी है y is equal to three x plus five. अब हम क्या करेंगे, सॉल्यूशन चेक करने के लिए जो भी सॉल्यूशन होगा वो इस इक्वेशन को बिल्कुल सेटिस्फाई करेगा। तो हम क्या करते हैं, हम या तो x की वैल्यू कोई भी थ्री वैल्यू रख के देख लेते हैं या कोई भी x की y की थ्री वैल्यू लेके रख लेते हैं। तो हम देखते हैं कि जब हम x को जीरो रखते हैं, ठीक है, तो x को जब जीरो रखते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं put x is equal to zero, तो क्या हो जाएगा y is equal to three multiply zero plus five. तो यहाँ पे y क्या आ जाएगा हमारे पास, फाइव आ जाएगा, राइट। इसके बाद हम करते हैं put x is equal to one, तो क्या हो जाएगा y is equal to three multiply one plus five. तो यहाँ पे y की वैल्यू क्या आ जाएगी, y की वैल्यू आ जाएगी three multiply one three plus five क्या हो जाएगा एट। इसके बाद हम देखते हैं put x is equal to two, तो यहाँ पे y क्या हो जाएगा three multiply two plus five. तो यहाँ से y की वैल्यू क्या आ जाएगी बच्चों, यहाँ पे three multiply two six, six plus five क्या आ जाएगा इलेवन। तो आपने देखा जब भी हम x की वैल्यू चेंज कर रहे हैं, राइट, तो हमारे पास y की हर एक न्यू वैल्यू आ रही है, राइट। तो जब हर x की वैल्यू अलग है, that means अलग अलग चीज़ें आ रही हैं, तो यूनिक सॉल्यूशन तो हो नहीं सकता। यूनिक सॉल्यूशन का मतलब होता है कि आप कुछ भी रखो वही आना है, तो एक ही सॉल्यूशन होगा, एक ही चीज़ उसको सेटिस्फाई करेगी। तो इसमें तो कितने हो रहे हैं, हमने तीन रख के देखे, तीन हो गए, तो इसका मतलब जितने रखेंगे उतने आएंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशंस। ठीक है, अब देखते हैं हम सेकंड क्वेश्चन। सेकंड कहता है write four solutions for each of the following equation. तो इसमें इसने फर्स्ट पार्ट क्या दे रखा है, two x plus y is equal to seven. तो जब हमें सॉल्यूशंस निकालने होते हैं तो आपको क्या करना है, आपको करना है x को वैल्यू, चाहे तो आप x की वैल्यू रख सकते हो कोई भी, या आप कोई भी y की वैल्यू रख सकते हो। तो इसमें हम देखते हैं कि हम x की put x is equal to zero, one and two, ये तीन वैल्यू रख के देख लेते हैं। तो जब हम जीरो रखते हैं तो क्या आता है, two multiply zero plus y is equal to seven. तो जब इसको हम सोल्व करेंगे तो y क्या आ जाएगा हमारे पास, टू मल्टीप्लाई जीरो, ये तो जीरो हो जाएगा, और y क्या आ गया सेवन। तो जब हमने जीरो रखा तो हमारे y क्या आया, सेवन आया। एक सॉल्यूशन तो ये हो गया। उसके बाद हम क्या करेंगे, put x is equal to one, तो ये क्या हो जाएगा, two multiply one plus y is equal to seven. अब ये क्या जाएगा, टू इंटू वन टू, तो y को इधर रख लेते हैं सेवन, और इस टू को हम ले आते हैं इधर, तो ये क्या हो जाएगा माइनस का टू, तो ये क्या बच गया हमारा फाइव आ गया। तो जब हमने x को वन रखा तो y हमारा क्या आया, फाइव आया।
ऐसे ही हम रखेंगे put x is equal to two, तो ये क्या हो जाएगा two multiply two plus y is equal to seven, तो ये क्या हो जाएगा four plus y is equal to seven, और y की वैल्यू यहाँ से क्या हो जाएगी सेवन माइनस फोर, ये इधर आ जाएगा फोर, क्या बच गया थ्री। दैट मीन्स जब हमने x टू रखा तो y क्या आया, ये आया। तो ये इसके सॉल्यूशन है। जब भी आप x और y की ये वैल्यू रखोगे इस इक्वेशन में, ये इसको सेटिस्फाई करेगा। तो ये फर्स्ट ऑप्शन हो गया हमारा। अब देखते हैं हमारा सेकंड। सेकंड में भी हमें सेम चीज करनी है। हमें क्या करना है, वही चीज करनी है कि हम let put x is equal to zero, तो क्या हो जाएगा pi multiply zero plus y is equal to nine. तो ये क्या हो जाएगा पाई मल्टीप्लाई जीरो, जीरो से तो आप जो भी वैल्यू करोगे मल्टीप्लाई वो जीरो बन जाएगी। तो यहाँ से y क्या आ गया हमारा नौ। तो हमने क्या रखा था, x को रखा था जीरो, तो y हमारा आ गया नौ। एक सॉल्यूशन तो ये हो गया हमारा। इसके बाद हम क्या करेंगे, put x is equal to one, तो क्या हो जाएगा pi multiply one plus y is equal to nine. यहाँ से क्या हो गया, यहाँ से बन जाएगा y is equal to nine minus ये इधर आके क्या हो जाएगा पाई। तो एक सॉल्यूशन क्या था, जब हमने x को वन रखा तो वो क्या है नाइन माइनस पाई आ गया। ये हमारा क्या हो गया दूसरा सॉल्यूशन हो गया। अब हम देख लेंगे put x is equal to two, तो ये क्या हो जाएगा पाई मल्टीप्लाई टू और plus y is equal to nine. तो ऐसे ही ये यहाँ से y की वैल्यू क्या आ जाएगी बच्चों, y की वैल्यू आ जाएगी नाइन माइनस टू पाई। तो एक सॉल्यूशन ये आ गया कि जब हमने x को टू रखा तो y हमारा ये आ गया। और लास्ट में क्या कर लेंगे, x को रख लेंगे थ्री, तो ये क्या हो जाएगा pi multiply three plus y is equal to nine. तो ये क्या हो जाएगा y की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगी नाइन और ये इधर आके माइनस का थ्री पाई। तो एक सॉल्यूशन हमारा ये हो गया। चार सॉल्यूशन निकालने थे, मैंने फर्स्ट में थ्री निकाल के दिखाया आपको, आप उसमें और भी वैल्यू निकाल सकते हो। तो जितनी भी आप वैल्यू रखते जाओगे नए सॉल्यूशंस आते जाएंगे। तो ये हमारा सेकंड कंप्लीट हो गया। इसके बाद देखते हैं हम अपना थर्ड ऑप्शन। थर्ड ऑप्शन में भी क्या करना है हमें, put x is equal to zero, तो जीरो रखेंगे तो zero is equal to four y, तो यहाँ से y क्या आ गया जीरो। दैट मीन्स जीरो रखा तो क्या आया जीरो आया। फिर रखेंगे put x is equal to one, तो वन रखेंगे तो one is equal to four y, तो यहाँ से y क्या आ गया वन बाई फोर। दैट मीन्स जब x को वन रखा तो y क्या है वन बाई फोर आ गया। फिर हमने देखा x is equal to हमने रखा टू, तो ये हो गया two is equal to four y, तो यहाँ से y क्या आ गया टू बाई फोर, क्योंकि ये y ये फोर इधर जाके डिवाइड में आ जाएगा, टू वन जा टू, टू टू जा फोर। दैट मीन्स जब हमने x को टू रखा तो y हमारा क्या आया वन बाई टू। और एक रख लेंगे put x is equal to three, तो ये क्या हो जाएगा three is equal to four y. तो y को जब हम इधर रख लेंगे तो ये हो जाएगा थ्री बाई फोर। दैट मीन्स जब हमने x को थ्री रखा तो वो क्या आया थ्री बाई फोर। तो ये इसके चार सॉल्यूशन हो गए, ये इसने पूछा था। अब देखते हैं नेक्स्ट।
नेक्स्ट है check which of the following are solution of the equation x minus two y is equal to four and which are not. इसने क्या कहा है, जो नीचे ऑप्शन दे रखे हैं, जो लास्ट इक्वेशन थी उसमें तो आपने से सॉल्यूशन निकलवाया था, अब जो सॉल्यूशन होता है वो जब आप इक्वेशन में पुट करोगे तो वो उसको सेटिस्फाई करता है, राइट। तो यही आप लोगों को देखना है। चलिए इसमें कैसे करेंगे, आप लोगों को पता है जब भी ऐसे पॉइंट होते हैं तो इसमें ये किसकी वैल्यू होती है, एक्स की होती है, ये वाई की होती है। तो इक्वेशन क्या है, x minus two y is equal to four. तो पहला ऑप्शन उठाते हैं, पहला क्या है कि x को रखा हमने ज़ीरो और y को रखा हमने टू, तो x को ज़ीरो रखो और y को रखो two, multiply two is equal to four. तो ये क्या है, minus four is equal to four होता है, नहीं होता है, तो ये सॉल्यूशन नहीं होगा क्योंकि इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं किया इसने। चलो अब देखते हैं दूसरा ऑप्शन। दूसरा क्या है, x तो है टू और y क्या है ज़ीरो, ये तो यहाँ से जब इसको रखेंगे तो क्या हो जाए, x को टू रखेंगे तो ये क्या है two minus two multiply y क्या है ज़ीरो है और ये है फोर, तो two is equal to four होता है, कभी नहीं होता है, तो ये भी इसका सॉल्यूशन नहीं होगा। अब देखते हैं ऑप्शन थर्ड। थर्ड है x तो फोर है और y क्या दे रखा है ज़ीरो, तो ये रखेंगे जब x की जगह फोर, तो फोर माइनस टू मल्टीप्लाई y क्या है ज़ीरो है और इक्वल टू फोर, तो फोर ये हो गया zero is equal to four, ये इक्वल आ रहा है, that means L H S और आर एच एस इक्वल है, तो ये हमारा सॉल्यूशन है। तो ये पॉइंट एक सॉल्यूशन हो गया हमारा, ये दोनों नहीं है। अब देखते हैं फोर्थ जो हमारा रिमेनिंग है, इसमें है x भी वन है और y भी वन है, तो ये क्या हो गया, x की जगह रखेंगे one minus two multiply one is equal to four, one minus two is equal to four, minus one is equal to four, ये भी नहीं होता इक्वल, तो ये भी इसका सॉल्यूशन नहीं है। तो ये आपको ऐसे याद कर कंप्लीट होगा। अब देखते हैं एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन। इसमें क्या कहा, find the value of k if x is equal to two y is equal to one is a solution of the equation. अब इसने क्या कह दिया कि x पे टू और y पे वन ये इक्वेशन का सॉल्यूशन है, तो k की वैल्यू क्या होगी। तो इक्वेशन क्या दे रखी है इन्होंने, two x plus three y is equal to k, ये यहाँ की इसकी वैल्यू निकालनी है। तो जब हमारे पास x की है put x is equal to two and y is equal to one in given equation, ठीक है, इसमें हमें पुट करनी है। तो ये क्या हो जाएगा, टू मल्टीप्लाई एक्स, एक्स क्या है टू है, प्लस थ्री मल्टीप्लाई वाई क्या है वन है, तो इज इक्वल टू दे रखा है के, तो टू टू जा फोर प्लस थ्री वन जा three is equal to k. तो यहाँ से के की वैल्यू क्या आ गई, सेवन आ गई। तो वही इसने पूछी थी कि के की क्या वैल्यू होगी, तो के हमारा क्या हो गया सेवन आंसर।
तो यहाँ पे बच्चों जो हमारी एक्सरसाइज है 4.2 यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है। अब हम देखेंगे 4.3 बट अपने नेक्स्ट लेक्चर में, और उसका अगर आप लोगों को लिंक चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएगा। तो मिलते हैं अपने Next Video में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।